असलाम अलेकूम दिस से लिंक फ्राइम स्क्रिस अकाडमी इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हम किस तरीके से external duplicate content चेक कर सकते हैं external duplicate content वह होता है जब दूसरी website हमारी website का content copy कर लें तो इसके लिए हम जाएंगे copiescape.com के उपर अपने article का link copy करेंगे यहां पर paste करेंगे go तो आप देख सकते हैं यह वो सारी website हैं जिन्होंने हमारा content कोपी किया है अब यह देखेंगे यह exact same content हमारा इस्तमाल कर रहे है तो आप DMC report कर सकते हैं यहां से google search कोपिराइट इन फ्रेग्मेंट यहां से अधर क्रिएट रिक्वेस्ट तो फिर यहां भी यह सारा डेटा फिल करके आप बता सकते हैं उन्हें कि इसने हमारा content कोपी गया और गुगल रिमॉव कर देगा उसके लावा फॉर ग्जैंपल अगर आप किसी राइटा इस्तमाल क अधर को टॉपिक लिखने के लिए देते हैं और वो आपको एक दोग फाइल प्रॉवाइड करता है तो उसके अंदर आप तो इसके अंदर आप यह content पेस्ट करेंगे और उसके बाद चैक प्लेग्रिजूम तो यह word by word चेक करेगा और आपको बताएगा कि कहां पे duplicate content यूज़ हो रहा है तो फॉर ग्जैंपल यह है तो compare के पर क्लिक करेंगे तो यह हमें दिखाएगा कहां कहां पे यूज़ हो रहा है तो वो वीडियो देखने को श्क्रिया आपको इन concept की समझागी होगी